बेंगलुरु से एक अहम खबर, Karnataka Haj Bhavan Me Aag लगने की खबर है। Karnataka Haj Bhavan के ताल्लुक से एक अहम खबर, हज भवन में आग लगने की खबर आ रही है। अचानक लगी आग की वजह से बड़ी तादाद में धुआं बाहर आता हुआ देखा गया है। कुछ लोगों ने वीडियो बनाकर इसे वायरल किया है। काफ़ी बड़े पैमाने पर आग लगने के इम्कानात बताए जा रहे थे, लेकिन जिस तरह से हमने जानकारी हासिल करने की कोशिश की, रियासती वज़ीर बराए हज रहीम खान ने सलाम टीवी से बात करते हुए बताया कि घबराने की कोई बात नहीं, कोई बड़ा नुकसान नहीं, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये हादसा पेश आया है, लेकिन काफ़ी बड़ी तादाद में धुआं बाहर जाते हुए देखा गया है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग घबरा गए थे। लेकिन एक बड़ा हादसा कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से धुआं बाहर आ रहा है, आप देख सकते हैं वीडियो में किस तरह से कितनी बड़ी तादाद में यह धुआं आ रहा है। हो सकता है कि काफ़ी बड़ा अंदर नुकसान हुआ हो सकता है, लेकिन रियासती वज़ीर रहीम खान ने साफ किया है कि मामले को कंट्रोल कर लिया गया है, कोई बड़ा नुकसान नहीं, यानी कोई जानी नुकसान नहीं। जिम्मेदारान वहां पहुंच चुके हैं और इसको कंट्रोल कर लिया गया है। देखिए किस तरह से ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि यहाँ हज भवन में यह हादसा पेश आया है, जिसकी वजह से ये धुआं बाहर आ रहा है। बताया जा रहा है कि मुमकिन है कि जहां एडिटोरियम बना जा रहा था वहां यह हादसा हो सकता है, यानी कि ये आग वहां लग सकती है क्योंकि वहां काम चल रहा था। किस तरह से यह हादसा पेश आया इसकी जानकारी पूरी तरह से अभी तक सामने नहीं आई है बाज़ाब्ता तौर पर, लेकिन देखा यह जा रहा है कि एक हादसा हुआ है जिसमें हज भवन के ऊपर फ्लोर पर, यानी काफ़ी ऊपर यह धुआं आता हुआ नज़र आ रहा है। ये आग लगने का ये हादसा है। हेलो, रहीम खान साहब बोल रहे हैं?
हेलो जी जी सलाम।
अस्सलाम साहब, मैं शाहिद काजी बोल रहा हूँ जी सलाम से।
जी।
ये हज भवन में कुछ आग लगी बोल के खबर आ रही है।
जी, वो शॉर्ट सर्किट हो गया था वहाँ पे एक हॉल में।
जी जी।
तो मैं बात किया वहाँ पे सीओ को और दो तीन लोगों को।
अच्छा, कोई बड़ा नुकसान हुआ है क्या उसमें?
नहीं नहीं नहीं, नुकसान नुकसान कुछ नहीं है वहाँ पे।
जी।
वो हॉल के अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ बोल के मैसेज है।
वो एडिटोरियम में हुआ है क्या? शायद ऊपर से धुआं दिख रहा है।
जी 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 जी।
जी, कंट्रोल में कर लिया गया ना उसे?
हाँ, पूरा कंट्रोल में है।
ओके, शुक्रिया।
हाँ।